Dreamweaver Software है जिसके अंदर हम अपनी वर्किंग को परफॉर्म करेंगे मैं Dextop के उपर एक फोल्डर बनाता हूँ जिसमें मैं अपनी वर्किंग को मैनेज करूँगा फोल्डर का नाम मैंने दे दिया मैंने का है आज हम डिव वेबसाइट शॉर्ट वर्डिंग यूज करें डिव वेबसाइट जो आव मैं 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 बनाऊंगा अपके कर दूँगा इसके अपर एक निया फोल्डर बनाऊंगा इमिजिस के नाम से उसमें एक फोल्डर बनाऊंगा अवर्य तो स्क्किरेफिक के नाम से और मैं स्वलस्ट जावा हमने यहां नियू साइट को कि ise कर नाम से शॉूर्द के नाम से मैं इसको मैं dif कर दे ता hijos आओ के यहां से जाकर डेक्सक्टॉब के अब है और यहां से जाने के लिए मम यहां से क्लिक कर ले यहां मेरे पास div website का folder Gotta n n of slash क लिया images में मैं प्रेस बिए बड़ा ले ताक्यास के दिफल के आपके दीफाल्ट images के कि इन सब्सक्राइब ब्लुक्लिकेट कि यहां अगे चाहते न मूंने उलद करा रहे हैं इमेने सब्सक्ति रहे हैं करती हैं अब मैंने अपने अपनी वर्किन का स्टार्ट करना है तो यह मैंने एंडेक्स के नामकी डाट ऐस्टेमल फाइल फाईल उसको उपन कर लिया इंडेक्स.html फाइल पर एंटर किया तो आपके पास इंडेक्स.html फाइल है वो इस तरह से उपन हो जाएगे आप यहां जाकर आपने इस फाइल का नाम में कहता हूं दिव बिसिक डाकुमेंट के नाम से सेव करते हैं आप आपने साफ नाम आपनेस जाकर को दिव डिव का टैगों मैंने जाकर डिव का स्पेल करते हैं वी श्रक मामं बेने में और अभी टैग्स खर स्वक्राराएगा को queda करते हैं अब आज हमने इस डिव टैग की बात करनी है उसमें कुछ भी नहीं है बस यह खतम होगे डिव बना लिया, that's all, finish इसमें और कुछ भी नहीं है लेकिन इसमें वरकिंग तब होगी जब हम इसके उपर काम करेंगे हैं लेकिन यह ट्रेंड 1999, 1998 यह ठीक था उसके बास से जो स्टाइल चला वो यह है कि हम क्या करते हैं कि हर डिव डिव के अंदर एक ही टैग उसको पकड़ते और उसके साथ स्टाइल लिग देते हैं यहां यहां इसके साथ style एंटर कर दिया style basically HTML का एक attribute है इसकी value देनी है लेकिन style में कहते हैं इसमें कितने अच्छे कुपड़े पहने हैं इसके बाल कितने अच्छे लागए हैं इसमें गिलासे बड़े अच्छे लगाए हैं शूस बड़े इच्छे वीर की हैं अगे वह दे रहा कहां लगाना है bottom पर लढ़ाना है, top पर लगाना है, up लगाना है right पर लगाना है, left लगाना है मैंने का border-color मुझे border का color लगाना है कौन सा color मैंने यहां से color से जाकर को ऑचाँ क्या दिया sociedade मुझे border-style ено देना यहां double चले, अभी मैं double नहीं देता हूँ, मैं solid ले रहा हूँ, solid होता है simple, एक मोटी line की तो पर आपके पास आएगा, देखें कैसे मैं कर रहा हूँ, मैं CSS में attribute यूज करता हूँ, attribute के बाद column देता हूँ, column के बाद उसकी value देता हूँ, जब बात खतम हो जाती है तो semi column लगा देता ह ठीक हो गया, यानि मेरा pattern क्या होगा, tag यानि जो भी आपका selector है वो, आपका selector इसके उपर अपने apply करना है, style, equal double quotes के अंदर double quote start, double quote close, दर्म्यान में आपने देनी उसकी properties, properties में आप अलग लग दे सकते हैं, border color ये दे दी, border style ये दे दी, और अगर आपको योगर करना चाहत आपके मैं कहता हूं, border, मैंने border की na, width define करनी है, तो मैंने border dash, अगर ये बंद हो जाए, तो कोई ऐसी परेशानी वेरी बात नहीं, control space से ही दुबारा बूल जाता है, border dash width, कितनी, मैंने कह दिया, two pixels, मैंने border width देती है, ठीक है, ये ये नहीं मैंने border के ऊपर कुछ काम किया, औ अपनी div के ओपर ये working की, मैं सरफ आपको दिखाने के लिए कहता हूं, this is working div, ठीक है, मैंने इसके अदर ये text देख दिया, save किया, F12 त पाएंगे, आप बस ये browser में आपको preview दिखाना शुरू कर देगा, यह browser open करेगा, और उसमें आपके पास आपका जो preview है, वो आपको और इसकी width ये वर 2 pixels है, अगर आप यहां जाते हैं, मैं यहां जाके इसके width को change करके, इसको 5 pixels कर देता हूं, save करता हूं, अब यहां देखिए, star आता है, जब मैं save करता हूं, star खत्म हो जाता है, लेकि अगर मैं यहां पर कोई भी change करता हूं, तो यह star आ रहा है, इसका को preview in a browser करने से पहले, आपने save करने, ctrl s से मैंने फाइल को save किया, अपनी फाइल पर वापस जाता हूं, f5 से refresh करता हूं, मैंने width बढ़ाई थी width चेंज होगी है, थोड़ा सा और बात करते हैं, आपने काता है, star यह solid अपने नहीं समच, solid किया है, मैंने का solid black होता है, मैं dotted कर कर देता हूं, यहां से मैंने dotted कर दिया, save किया, यहां गे refresh किया, जोड़ा सा slow होगा, तो आप देख सकते हैं, कि आपके पास borders जो हैं, वो इस तरह से dotted borders जो हैं, अगर आप change करना चाहते हो, आप double border है, gravy border, जो grey होता है, यह क्या होता है, यह देख लीजएगा, इसमें यह हो होगा, R, अगर आपने R लेना है, तो आप red colorful यूज़ कर लो, 0-7 तक आप combination जोड़ कर सकते हैं, RGB color है red, green and blue, मैंने इसको save कर दिया, refresh किया, अब आपको नज़रा रहा है, ग्रेव border से क्या मुराद है, ग्रेव border जो है, जो जनरेट हो गया, इसका बाहर था, इस तरह अंदर अगर आप ब्लैक कलर पर करते हैं, तो इसका ब्लैक में तो हाँ चीज़ का शेट ब्लैक हो जाएगा, तो इसलिए उसका इतना clear नज़र नहीं आ रहा था, अगर आप इसे किसी और कलर में देखते हैं, थो आपके पास तब यह पास तब यह पास प्रॉमिन आप रहा है, अ इस पर F कर लेता है, और सेट किया, मैं रिफ्रेश कर दिया, अब आपके पास यह तरह से आपके लिए वर्किंग आई, यह तरह से अवेलेबल हो जाती है, आप इसको यह आँसे इस तरह से दीए सकते हैं, मैं आगे जाता हूँ, मैं थक गया हूँ, इतना प्रॉडर के लि अपके लिए सकते हूँ, मैं ने निए हूँ इस रिफ्र तरह से यूजिया निको हूँ, और हम इसलम ने ढहूँ, मैं ब्रॉडर की अप्शिंस तरह से यूजि नहीं करना हूँ, मैं यहाँ जाता हूँ, मैं यह unauku करता हूँ, आप लिखते हैं अब यह बॉडरश करता मैंने का बॉर्डर, अब बॉर्डर के अंदर जो भी बॉर्डर आप देना चाहते है, पहले उसकी विर्थ बताईए, मैंने का जी 1 पिक्सल का मुझे बॉर्डर चाहिए, स्पेस दे, अगली अगली अप्शन को पूछ लेगा, क्योंकि अभी तक बॉर्डर नजर नहीं आए कि अभी आपने बताया है कि इसके स्टाइल किया है, तो शॉर्ट प्रॉपर्टी में आप बताओ कि आप क्या चाहते हो, तो आप जिस वांट थिक बॉर्डर, मैंने यहां थिक बॉर्डर के अप्शन स्लैक कर दी, और उसको कलर जो भी देना वो यहां से आप कलर दे दो, इस तरह से आप कोई भी वर्डर के साथ जिया परफार्म कर सकते हैं, मैंने यहां से इसको सेव किया, और बाथ निन को अभी दे चेंज करता है, hidden border नजर नहीं आता है, insert, none आना ही नहीं है, outside की तरफ नहीं है, बाइर की तरफ जो भी आप करना चाहिए, I love to use this solid water, जो के बहुतल डार्पा होता है, आपको नजर आता है, प्रॉमनलिटी आप इसको दीएक से, दो divs होगी मेरे पास, यह इसका मतलब है, कि व बाद तो फिर वहीं आ जाती है, ठीक हो गया, तो मैंने यह red और green border बनाया, मैं इसी div को नीचे copy कर लेता हूँ, तो मैं एक तीसरी div को भी अपना, same effect जो है apply कर देता हूँ, और इसका जो border है, तो मैं यह कर देता हूँ, ठीक है जी, save करता हूँ, मैं कह देता हूँ, यह मेर अधिरा कॉन सा है, red border है, और मैं इसी को नीचे लेके जाता हूँ, यह red border की बजाए, Rgb blue border है, और यह आपके पास कों सा मैं कर देता हूँ, green border है, Rg green, ठीक है जी, जिक है जी, जिक है जी, जिक है जी, जो लिखाना वह बड़े, 0, F, 0, यह 0, F, डिसल की color combinations है, जिक है, जि जो स्क्रीन मॉड होता है वह हम यूज करते हैं आर जीबी कंबिनेशन में अगर आपका ये प्रिंटिंग मॉड होता है प्रिंटिंग के लिए मैं कुछ चीज बना रहा हुता है को उसे onigorता हसा फोटॉशॉप ईया बजार हुता ये कोरल में काम का रा रहा हुता ये वह पर जो ओड़ के जाते हैं ये उसे onगिंटिते हैं साओं ने एक आश्वाइण के मोसं optimize सपहर शुटे नेन और वहाँ हैं आर जी बी कम्बिनेशन है जो आपके पास इस तरह से आता है अब इसी आर जी बी कम्बिनेशन के अवाले से हमने जो अपनी रफिंग पर फॉर्म करनी है उसी को डेल किया जीरो का मतलब है कि रेड कलर बिल्कुल ही डालना अगर मैं कहता हूँ A इसका मतलब यह होगा के रेड कलर डालेगा अब कौन-कौन सा कलर रेड फुल नहीं है ब्लू फुल है एफ फुल होता है क्या है एफ डेसिमल नंबर होते है जिरो से फिप्टीन तर जिरो वाट टू तुरी फॉर फ़ाइव सिट सेवन नाइट नाइट नहीं होता A पर B C D E F तर एफ एफ एक्स्ट्रीम फिफ्टीन को शो करता है मैंने सेफ कर दिया मैं वापस गया मैंने जब यह देखे हैं अब यह ब्लू बाडर नहीं बना अब इसमें तोड़ा सा एड मिल वाल्ड होगया और मजेंटा सा कलर जो मेरे पास डिराइव होगया ठीक है अब हम इतनी जहमत नहीं किरते हैं हमने एक दफा जब उते हम किसी की वेबशेट बना आखे बेनी होती है अब यह बना आखे जाए और तरह से यह आपके पास में अपन नहीं किसी को अपन कर लेता है अब यहां से डाउन एरो पर जाके जो भी कलर अपन करेंगे तो उसको अपन नंबर आ रहा है जबतर यह स्टायल है जो ग्रे में यूज होता है तीनों कलर तोड़ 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 डाल दी जाते है इस क्लोज तो वाइट लगी तोड़ा सा इसमें ब्लैक शेड मिक्स कियाता है तो अगर आप यहां से शेड नहीं देखना जाते हैं आप कंटिन टून आ रही हैं आप अगे चाहिए सब्सक्राइब कि लगाएं जर्मी के अई चाहिए लुट के सब्सक्राइब कर दोड़ाता है तो यह आपके विर्टोस के आपको विर्टोस के अवियरा है अगर आप कहते हैं मझे अपने मैक आर मैस एसे इससे कलर रहा है एक इन उनके टून कर लेना है तो लेकि मुझे उस C-C combination के अंदर भी थोड़ा वो शेयर्ट चाहिए तो फिर आप उसके साथ double F दुबारा से लगाते हैं यह C के सथ अभी कुछ ना होने का मतलब होता है कि CC है अबर आप उसके कुछ जोड़ चीज़ टाइस करना चाहिए तो आप उसे लेकि मुल्टी शेयर्ट है आप उसके टियून्स बिल्ट कर सकते हैं सर यह लिखके इसके बाद रोड़ स्पेस बागे यह एक कलर सकते हैं हम मुस्ड जो चाहिए को पर मतलब क्यूबस से लेती हैं यह पहले परोड़ी पहले बाता हैं मेरे बिलकुल वह जिने रेटेरल क्लर्ड कम था है तो मेरी प्रेफरेस होती है कि यह हो लेगे, आपको पता है कि डिजाइन देरी मर्जी का नहीं होता है, तो क्लाइट कहता है नहीं कि मुझे यह रंग पसांद ही हो, कहता है यह आपने नीला रंग लिया लिया लेगे, मुझे इसके शेड दिखाएंगे, इसमें शेड लेगे, लेगे फिलाल मैं कोई आप्शन देल कर रहा है, मैंने सिर्फ कलर कुब्स को टील किया है, आप कलर फॉर्मेट्स हैं, आप कहते हैं, मैं नहीं चाहता है, हमारा यूजर जो RGB colors होते हैं, इनमें brightness होती है, जो आपके CMY colors होते हैं, वो dull colors होते हैं, दबे हुए color होते ह ठीक है, क्योंकि प्रिंटिंग में यूज़ होते हैं, तो sparkling कर आप, मुनिटर के ओपर हमारी प्रिली प्रेफरेंस यह होगी, कि मैं RGB color यूज़ करूँ, लेकिन ये HEX editor के साथ हो रहा है, अगर आप कहते हैं, HSLA यूज़ करना चाहरें, RGBA करना चाहरें, ये modern colors हैं, आप इस पास अवाले आना शुरू है, लेकिन अभी फिलाल मैं यहां पर dark colors लगाया है, ताकि जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं, तो आप यहां पर इसको prominently view कर सके, आपको prominently लगा सके, ठीक हो गया जी, ये तो dark colors के अवाले से बात, आप वापस आ जाते हैं, हमारे 3 divs यहां पर ब कमेंड लगाने का तरीका होता है कि लहजन का sign देते हैं, उसको sign of discrimination दिया जाता है, दो hyphen लगा जाती है, अब आपका browser यह नीचे वाले सारे इससे को नहीं पढ़ेगा, यह comment बने हैं, मैं चाहता हूं कि यह comment यहां बने हैं, यहां से खतम हो जाएं, so I just do more hyphons out there and then close this, मैं इसको close कर दिया, आप ऐसे भी कर सकते हैं, अगर आपका दिल नहीं मानता, आप के इतने सारा हम एडिटर का सहारा लेना चाहते हैं, एडिटर के अंदर आपके पास यहां पर apply comments की option बजूद है, आप इस पे click करें, मैंने कि जब यह आपको आगे CSS पढ़ानी है, फिर programming भी, हम JavaScript पढ़ेंगे, और उसके पाद पीच भी पढ़ेंगे, लेकिन अभी फिल हाल अपने के लिया apply HTML comments, यह पहले वाली option है, मैंने इस पे click किया, तो वही option जो मैंने भी आपको manually कर दिखाई किया, आपके पास यह इस तरह से apply हो जाएगे, अब आप सोचोंगे, मैंने यह क्य मैंने कापी पेस्ट करनी है, क्योंकि मैंने इसमें चेंज करनी है, तो इसलिए मैंने इसको वरकोप में इस तरह से लिया, मैं तोड़ा से इसका zoom adjust करता हूं, मैंने काफी बढ़ा करके आपको दिखा रहा हूं, यह इसका actual standard zoom है, जब यह 100% पर आ जाएगा, अब बढ़ा हो चोटा हो, reset को default करेंगे, तो आपके पस normal zoom जो है, वो set हो जाएगा, इसको तीन divs, red border, blue border और green border के नाम से, मेरे पास अभी निमल है, यह पूरे पेज पर आ जाते हैं, और चोटी यह बढ़ा करता हूं, बढ़ी हो जाती है, कि किस जार तक मुझे बार ठीक लग रही है, ले यहां, उस style के अंदर यह चीज़ें आ रही है, style के अंदर यह चीज़ें आ रही है, मैंने का width, कितनी, मैं इसको कह देता हूं, 250 pixels, pixel, अभी मैं pixel यूज़ कर रहा हूं, एक EM standard है, वो भी हम यूज़ करते हैं, लेकिन अभी फिला, pixel, smallest particle on the screen, is card pixel, इस अप मेरी screen की resolution है, वो भ यह जमाने में पढ़ता था, 95, 96 की बात है, उस जमाने में, जो resolution हैं बहुत ही old यूज़ होती थी, तिर work change हुआ, आज कल जो सबसे low resolution है, 800 x 600 है, 800 x 600 का मतलब क्या है, 800 x 600 का मतलब है, कि आपके पास 48000, यानि इतने dots हैं, जिन से मिलकर ही screen बनी है, अगर आप resolution बढ़ा देते में आज कर्मेंटिट है कि में आपको सिखा रहा हूँ, मेरी प्रेफरेंस होगी कि हम इसको बड़ी screen के लिए बनाने है, तो दूसरी बात है कि अपने बात की थी, हम bootstrap पर जाके देखेंगे, कि इसको device compatible कैसे करना है, अगर मैंने इसको laptop के बजाए desktop पे चलाना है, मैंने चलाना है किसी tablet के उपर, मैंने इसे चलाना है किसी iPhone के उपर, तो वहां मेरी resolution किस तरह होगी है, इस सुथ मैंने अपने laptop के resolution सेट की हुई है, 1366 by 768, यानि इस तरह 1366 set है और इस तरह 768 set है, ठीक, आपने मुझे यही resolution चाहिए, क्योंके professionally, अब हम इसी resolution पर इसे extra large screens कहते है इन के लिए काम जो है, वो करते है, मैं Dreamweaver वापस किया, मैंने क्या किया है, मैंने 250 pixels कह रही है, 250 pixels का मतलब यह है, कि आपके 250 pixels की dip बनेगी, अब screen की चुड़ाई कितनी थी, 1366, अब मैंने उसमें से कितनी use की है, 250 तो, obvious बाद है, तो तोड़े ही से पूरा आएगा, तो मैं आपने ब्राउजर पर जाब कि इसका view करता हो, F5 दबाना है, आपकी dip जो है, वो छोटी होगी है, ठीक हो गया, यहां तक clear है, अच्छा नीचे वरी नजर नहीं आ रही, क्योंकि मैंने comment कर ते है, इसलिए नजर नहीं आ रही, लेकिन अगर आप control यू करते हैं, इने view source करत मैं वापस आ जाता हूँ, मुझे यह विर्थ चाहिए थी, मैंने यह आपको यूज करके लिखा दी, अगर आप कहते हैं कि समनी, आप तोड़े हाइट भी दें, तो मैं यहां जाता हूँ, मैं यह पास attribute हाइट का, मैं हाइट कहा देता हूँ, 100 pixels, आपने height भी 100 pixels जो है, वो तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं इतने इसे को कॉपी कर लेता हूँ, और इसको आपको कमेंट कर देता हूँ, ताकि आप इसे बाद में भी स्टडी कर सके हैं, नीची चले जाते हैं, उस इसे को दुबारा से यहां पर पेस्ट कर देते हैं, और यहां पर जाकर मैं, height का attribute मैं यूज किया है, मैं उसको खतम कर रहा हूँ, इसका मतलब क्या होगा, height का attribute खतम करने का मतलब है, कि मेरी इस div की height इतना इसमें data लिखा होगा, उसकी जितनी height होगी, उतनी होगी, आपने का मिल्कुल ठीक है, मैं समझ आरह मैं तो बढ़ागर की दिखाता हूँ, green border div आपके स आपके पास height का attribute जो है, अगर लिखा होता, like 50 pixel ही बेशा की लिखा होता, sorry, मैं 50 pixel spell की कीजिएगा, px pixel के लिए, तो वो automatically उसके लिए जगा छोड़ता, लेकिन अगर आपने कुछ नहीं लिखा हूआ, तो फिर उसके लिए जगा नहीं छोड़ी है, तो मैं आपके height use नहीं क अब यह तो थी मेरी working जो मैंने यहां पर perform की मैं इसको दुबारा से एक दफा standard कर लेता हूँ, यह मेरा छोटा सा करके नजर जरूरा लेकिन होग कि आपको easily आपसे देख सकते हैं, अब मैं इसमें मजीद काम करना चाहता हूँ, मैं दरमयान वरी div के उपर काम करना चाहता ह मैं आनल डिक के उपर आजएगे, चीक है, मैं चाहता हूँ कि इस div के बाहर की तरफ space आए, blue के बाहर की तरफ space आए, यानि red और blue के दिरमयान gap आए, ठीक आपको याद होगा, अब मैं इस के बाहर की तरफ gap चाहता हूँ, थोड़ा सा इसको discuss करते हैं, दिखिएगा, मैंने मैंने का insert shape, office है, इस तर बेस हो, दूर कर लेते हैं, यहां के insert shapes, मैंने यहां से एक or box लिया, इसके अंदर ले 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 ले, इसको lag कर लेता हूँ, खिक है, अगर आब और से दिखना है, मैं इसके उपर golden model लगाता हूँ, इस div की बाब कर रहा हूँ, इस div के हवाले से यह जो बहर निला हिस्सा आपको नजर आ रहा है, यह इसका margin कहलाएगा, क्या कहलाएगा, margin, यह जो आपको औरे विस्सा नजर आ रहा है, यह इसकी outline कहलाएगी, चीक है, अच्छा इसमें अगर मैं कुछ over करता हूँ, मैं कुछ क्या कर रहा हूँ है, मैं आपको बतावा नहीं रहा, मैं यह करता हूँ, आपको नजर भी नहीं आएगा, लेकिन मैं राम राम सी कर रहा हूँ, ठीक है, अब आप देख सकते हो, इसके उपर निले रंगहल की एक outline आती है, आप इसे कहलो कि यह जो golden वाला है, अगर यह border है, तो यह outline है, एक border होता है, एक outline होती है, ठीक हो क्या, और अगर मैं इसके अगर की तरह बात करूँ, तो वो मेरा object है, मेरी deep है, मैं इसमें कुछ लिखता हूँ, मैंने का, hello class from author, ठीक है, अब उपर की तरह भी कुछ space है, कुछ left की तरह space है, कुछ right की तरह space होगी, study, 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 अगर नीचे आगा, अबी gap था मांगे, about, html, css, ठीक है, I just select it out, go there, मैं आपको दिखाने के लिए कामगा रहा हूँ, ठीक है, सब दिखाने के लिए मैंने ही किए, कि इधर भी space है, इधर भी space है, ऊपर भी space है, नीचे अभी लिखा जा सकता, space तो already है, लेकिन ये जो text के बाहर space उठी है, बिव के अंदर और text के बाहर, ये space आपकी padding के लाती है, कितने चीज़ें हो गए, सबसे पहले margin, फिर outline, अच्छा, मैं आउट line को prefer नहीं करता हूँ, मैं इसको पसंद नहीं करता हूँ, आप देखेंगे, शायद पूरे course में कभी ये का लिख पढ़ाते वह यूज किया है, वैसे मैं इसको बहुत कम यूज करता हूँ, ठीक है, outline हो गया, border, ठीक है, और last चीज़ के अबता ही, समय आगी चार वारते है, ठीक है, एक ही करा हूँ है, बाकी आपने कुछ दिख नहीं है, लिखिएगा कैसे, blue अले div की बात करता हूँ, यहाँ गया, blue अले div के अंदर, म मुझे सरफ उपर की तरफ margin देना है, मैंने का margin-top, margin-top, margin-right, margin-bottom, margin-top, मुश्किल हो जाएगा न, तो मैं क्यों न इतनल नमपजबा कर रहा हूँ, मैं खाली लिता हूँ margin, enter, अब अगर मैं यहाँ लिखता हूँ 10px, इसका पता क्या मतलब है, इसका मतलब है कि उपर की राइट की तरफ, बॉटम की तरफ और लेफ्ट की तरफ, 10px का margin देना है, ठीक है, मैंने के किया, सेव किया, वापस गया, रिफ्रेश का लिए, आपकी div की चारो तरफ 10px का margin देना है, ठीक है, यहाँ तक clear है, यू सफयान, ठीक है, बुड़ा है, बुड़ा है, रोखा ह